एक व्यक्ति की नौकरी छूट जाने पर लगभग तीन महीने से घर में बेरोजगार बैठा था। वह नौकरी करके थक चुका था, तो अपनी पत्नी से सलाह लेकर वह नौकरी छोड़ दिया, यानी इस फैसले में पत्नी का भी अहम रोल था। इधर नौकरी छोड़कर घर बैठे बेरोजगार पति को महिला भी मदद कर रही थी, लेकिन एक दिन अचानक उस महिला के हाथों पति का फोन लग जाता है और जब वह फोन चेक कर रही थी तो उसमें जो दिखा वह देखकर महिला के पैरों तले जमी खिसक जाती है। यह घटना जब सोशल मीडिया के जरिए सामने आती है तो लोगों में ही बहस शुरू हो जाती है और लोग उस महिला को अपने हिसाब से सुझाव भी देने लगते हैं। कोई कहता है कि उसे अपने पति से तलाक ले लेना चाहिए, तो कोई कह रहा है कि पुलिस में जाकर कंप्लेंट करनी चाहिए। लेकिन खास बात यह है कि उस महिला को एक बच्चा भी है। नमस्कार दोस्तों, मैं पंकज गोस्वामी हाजिर हूं एक नई कहानी के साथ। दोस्तों, कहानी में आगे बढ़ने से पहले एक गुजारिश है, अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब तथा फॉलो अवश्य करें ताकि हमारा मनोबल यूं ही बढ़ता रहे। बढ़ते हैं अपनी कहानी की ओर। दरअसल आज की जो घटना है वह मलेशिया की है। मलेशिया की रहने वाली एक महिला सोशल मीडिया के जरिए अपना दुख जाहिर किया है। इस महिला ने अपने पोस्ट में लिखा है कि उसके शादी को चार साल हो गया और उनको एक बच्चा भी है। मेरे पति ने तीन महीने पहले नौकरी छोड़ चुके थे क्योंकि वह थक चुके थे और इस फैसले में पत्नी ने भी पति का सहयोग किया था। पत्नी के पास भी कुछ सेविंग्स थे क्योंकि वह महिला भी आत्मनिर्भर थी और खुद नौकरी किया करती थी। उसका पति उस समय से बेरोजगार है। तभी एक दिन महिला ने देखा कि पति को करीब एक महीने पहले कुछ पैसे मिले थे। तब उसे लगा था कि कुछ काम करके उसके पति ने पैसे जुटाए होंगे, लेकिन तभी एक दिन अचानक अनजाने में पति का फोन देखती है। जब फोन देखती है तो उसका जो है होश फाख्ता हो जाता है। दरअसल उसका पति अजनबी से बात किया करता था और इतना ही नहीं, वह अपनी ही बीवी की बिना कपड़ों वाली तस्वीर और वीडियो फुटेज बेचा करता था। यह जो तस्वीर और वीडियोज थे उसके पति के अनुरोध पर ली गई थी, यानी पत्नी को काफ़ी रिक्वेस्ट कर पति अपने मोबाइल में खुद के ही बीवी का नग्न तस्वीर खींच लेता था या साथ ही वीडियो भी बना लिया करता था। वह महिला यह कहकर फोटो लेने देती थी या वीडियो बना दे देती थी कि उसका फोटो किसी के साथ शेयर नहीं करेंगे, लेकिन आगे चलकर उसने यह वादा तोड़ दिया। लेकिन वहीं पति ने इस बात से साफ इनकार कर देता है कि उसने मुनाफे के लिए नहीं बेचा है और बाद में सारे सबूत डिलीट कर दिया। यह घटना होने के बाद पति हर पल अपना फोन जो था वो अपने साथ रखने लगा।
एक रिपोर्ट के अनुसार महिला सबूत जुटाने के लिए अपने पति से ना ही झगड़ा करती है और ना ही ब्रेकअप करती है, लेकिन अपनी नग्न तस्वीरें देने से साफ इनकार कर देती है। तब पति ने उस महिला पर ही जरूरत पूरा नहीं करने का आरोप भी लगा देता है। लेकिन अंततः जब उसको किसी भी तरह से अपने पत्नी का तस्वीर नहीं मिल पाता है तो पति स्वीकार करता है कि उसने अपनी बीवी के नग्न तस्वीर और वीडियोज को बेचे हैं, क्योंकि उसे पैसों की सख्त ज़रूरत थी। दोस्तों, हर घटना और कहानी हमें कुछ ना कुछ ज़रूर सिखा जाता है। इस घटना से आपने क्या सीखा? अगर आप विशेष करके महिला हैं तो आपने क्या सीखा? हमें कमेंट में अपना विचार अवश्य बताइएगा। साथ में अब उस महिला को क्या करना चाहिए, क्योंकि उसके पास एक बच्चा भी है, इसका भी आप सुझाव देने का प्रयास करेंगे। और हमें दीजिए इजाज़त, फिर मिलेंगे किसी अन्य वीडियो में किसी अन्य घटना के साथ। धन्यवाद।